इस वीडियो के दो पार्ट्स होंगे, एक होगा अपना छोटा telescope और दूसरा Chandrayaan 2 की अपोलो मस्ती। तो ये है डेगा। डेगा यानी तेलुगु में वल्चर। ये इस telescope का नाम है। ये एक छोटा सा telescope है जिसकी कैपेबिलिटी एक छोटे telescope या एक बड़े बायनोकुलर जितनी है। इसका जो फोकल लेंथ है 300 mm का है। आप देख सकते हो मैं इसे पकड़ने के लिए स्ट्रगल कर रहा हूँ, पर ये बन रहा है एक छोटे क्यूबसैट यानी सैटेलाइट या कोई ड्रोन के लिए। अब इसकी कहानी बहुत इंटरेस्टिंग है और मेरे हाथ में आया कैसे, ये बड़ा क्वेश्चन है। अब देखो, एक ये कहानी शुरू होती है मेरे यूट्यूब एडिक्शन से। मैं काफी वीडियोस देखता हूँ। तो HuygensOptics करके एक चैनल है, काफी काफी पॉपुलर चैनल है। वो ज्यादा टेक्निकल वीडियोस बनाते हैं ऑप्टिक्स से रिलेटेड। उन्होंने रिसेंटली एक वीडियो बनाया था, why is this space telescope so tiny, जिसमें एक ऑप्टिकल इंजीनियर है जिनका नाम है रिक, उनसे जाके मिलते हैं और उनके छोटे मोनोलिथिक telescope के बारे में बात करते हैं। मोनोलिथिक मतलब एक सिंगल पीस में। तो ये एक ग्लास में उन्होंने एक telescope बनाया, वो भी सब हाथ से वगैरह हैंडमेड है, वो एक सैटेलाइट के लिए बना रहे हैं। ये जो आप देख सकते हो इसमें मिरर है। अगर आप स्पेस डोमेन में फॉलो कर रहे हो, आपने सुना है, तो आपको पता होगा कि मिरर वाले telescope होते हैं, पर जनरल पब्लिक को ये नहीं पता। उनके लिए telescope का आइडिया मतलब दो लेंस होते हैं, एक आगे बड़ा और एक पीछे छोटा, जहां से आप telescope बनाते हो। तो मिरर वाले telescope होते हैं, उनका नाम होता है, उनके कैटेगरी मतलब कह सकते हो कि रिफ्लेक्टिंग telescope. इस केस में स्पेसिफिकली ये एक है श्मिट कैसेग्रैन telescope यानी एससीटी। अब ये कैसे काम करता है, लाइट रेज आएंगी, मेन मिरर जो स्फेरिकल मिरर है इस केस में उसे हिट करेगा, हिट करके बीच में एक छोटे मिरर को कन्वर्ज करेंगे और वहां से रिफ्लेक्ट होके मेन मिरर में एक होल होगा, वहां से निकलेंगी। अब ये एक इंटरेस्टिंग है क्योंकि ये बहुत बड़े लेंस वाले telescope को एक छोटे से फोल्ड करके छोटे से पार्ट में बना देते हैं, यानी बहुत ज्यादा आपको फोकल लेंथ मिल सकती है एक छोटे से लेंथ में या एरिया में, जो भी बोला आप समझ गए होंगे, फोल्डेड telescope. तो ये काफी इंटरेस्टिंग था क्योंकि उन्होंने ये पूरा चीज एक छोटे से इसमें डाल दिया। और इसका बेनिफिट ये भी है कि सिंस पूरा ग्लास है, हम अपने ऑप्टिकल करेक्शंस वगैरह उसके ऊपर कर सकते हैं, उस मेन ग्लास के ऊपर। तो उन्होंने फिर इसी वीडियो का एक फॉलोअप बनाया जिसमें वो telescope रेजोल्यूशन और एपर्चर वगैरह एक्सप्लेन कर रहे थे। उसमें वो मेंशन किए कि प्रीवियस वीडियो को अच्छा रिस्पॉन्स मिला और कुछ स्टार्टअप्स ने खुद से बनाया। तभी उन्होंने दिखाया अपने स्क्रीन के ऊपर ईऑन स्पेस लैब्स। उन्होंने कहा कि ये स्टार्टअप है जिन्होंने ये रेप्लिकेट किया, क्विकली रेप्लिकेट किया। और फिर मैंने देखा इमेज में एक रुपए का कॉइन था। अब यहाँ पे मेरे को दो थॉट्स आए, इधर ये कोई बंदा या बंदी है जो फॉरेन में रहता है और उन्होंने वहां ये बनाया, या कोई इंडियन कंपनी है। तुरंत मैं ईऑन स्पेस लैब्स के लिंक्डइन पे गया, उन्हें ईमेल किया, कॉन्टेक्ट किया। पर मेरे को एक चीज अलग लगी इनके लिंक्डइन पे। यूजुअली स्पेशली मैंने इंडिया में देखा क्योंकि फॉरेन के उतने स्टार्टअप्स को फॉलो नहीं करता, कि ये कोई भी नया स्टार्टअप बनाते एकदम फैंसी ग्राफिक्स डालेंगे, बड़े बड़े क्लेम्स होंगे, नाम वगैरह होगा और फिर क्लेम करेंगे 2022 या जो भी 2020 में लॉन्च होगा। वैसे इनका लिंक्डइन अलग इसलिए था क्योंकि एक्चुअल प्रोडक्ट्स थे इनके लिंक्डइन के ऊपर, एक्चुअल हार्डवेयर जिन्होंने जिन पे इन्होंने काम किया है, सिमुलेशंस वगैरह। और ये काफी अलग है। ये आज भी मैं बोलता हूँ Twitter पे भी और आपको यूट्यूब पे भी बोलूंगा कि जस्ट because एक स्टार्टअप के पास एक फैंसी थ्री डी रेंडर है, मतलब ये नहीं कि वो क्रेडिबिलिटी है मतलब विश्वास कर सकते हैं। आपको थ्री मॉडल बनाना है, कुछ नहीं, ब्लेंडर खोलो, एक सिलेंडर इंपोर्ट करो, उसे लंबा करो, ऊपर ये करो, उसे स्केल डाउन करो, मटेरियल दो, आपका रॉकेट बन गया। पर एक स्टार्टअप की क्रेडिबिलिटी तब बढ़ती है मेरे हिसाब से जब आप एक्चुअल हार्डवेयर दिखाओ, आपके फाउंडर्स का बैकग्राउंड या जो हिस्ट्री है वो ज़्यादा टेक्निकल हो, एक्चुअल काम किया हो, फंडिंग हो आपके पास, बहुत सारा पैसा हो, वैसे। इसलिए आप देखोगे काफ़ी सालों से मैं थोड़ा शांति हूँ Indian startups को लेकर, क्योंकि मैं वॉच कर रहा हूँ। ऐसे नहीं है कि जस्ट बिकॉज कोई स्टार्टअप के पास थ्री डी रेंडर हो फेल होगा, वैसे नहीं है। टाइम देके वेट एंड वॉच करना है, क्या होगा कैसे होगा, पर एक थ्री डी रेंडर के ऊपर एक पूरा वीडियो नहीं बना। तो ये अच्छा लगा मेरे को ई एन स्पेस लैब्स का, उन्हें कॉन्टैक्ट किया, उन्होंने रिप्लाई किया ईमेल का, उनसे बात की मैंने। बहुत बढ़िया लोग हैं ये लोग, ये लोग तीन फाउंडर्स है और इनकी मतलब दस साल की हिस्ट्री रही है इंडस्ट्री में, ऑप्टिक्स में, मैकेनिकल इंजीनियरिंग वगैरह वगैरह, और ये खुद ऐसे प्रोडक्ट्स के ऊपर काम कर चुके हैं, स्पेस Telescope वगैरह, अभी दूसरे कंपनीज के लिए कंसल्टिंग या जो भी हो। अभी खुद का स्टार्टअप बना रहे हैं और इसलिए हमें इतनी मेच्योरिटी दिखी इस स्टार्टअप में स्टार्ट होते ही। अब जो मैं आपको दिखाया वो था डेगा, ये उन्होंने मुझे, मैंने मतलब मैंने उनसे मांगा कि आप भेज सकते हो क्या, क्योंकि मेरे को वीडियो के लिए वगैरह लगेगा, तो उन्होंने एक बहुत अर्ली प्रोटोटाइप भेजा डेगा का। इसलिए आप देख सकते हो थोड़ा अनफिनिश्ड है, थोड़े स्क्रैचेस वगैरह, विच इज जो फाइन है, पर ये ग्लास से नहीं बना है, तो उन इसलिए वो इतना क्विकली बना पाए क्योंकि उन, उनके पास इतने एडवांस मशीन्स है ऑप्टिक्स से रिलेटेड जो ऑप्टिकल प्लास्टिक के ऊपर काम कर सकती है। तो ये ऑप्टिकल प्लास्टिक के ऊपर है, वो दूसरे मटेरियल्स के साथ काम कर रहे हैं क्योंकि उन्हें उनका एम है कि एक क्यूब साइट के ऊपर ये फ्लाई हो, तो वो सब काम कर रहे हैं। और जो रिक था, जो मैंने कहा जिसने ये मोनोलिथिक Telescope बनाया है प्रीवियस वीडियो HuygensOptics के वीडियोस में, वो इनके साथ टच में भी है, कोऑर्डिनेट भी कर रहे हैं। तो इंटरेस्टिंग टाइम है क्योंकि ये काफी एडवांस फील्ड है राइट, ऑप्टिक्स वगैरह। पर ये उनका ओनली Telescope नहीं है जो प्रोडक्ट बना रहा है, इसके बजाय वो एक आरसीटी यानी Ritchey Chrétien configuration, Ritchey Chrétien telescope बना रहे हैं। अगर आपने मेरा Chandrayaan two H R C video देखा है जिसमें मैं Chandrayaan 2 पे जो कैमरा है, जो गजब कैमरा है, one of one of the नहीं the best the highest resolution camera चांद के अराउंड, वो रिची क्रेटन कॉन्फ़िगरेशन इस्तेमाल करता है। ऑब्वियसली वो बहुत ज्यादा हाई एंड है, बहुत बड़ा है, वो तो उस, उसी के बारे में हम नेक्स्ट बात करने वाले इस वीडियो में। 0.2 या 0.3 मीटर्स पर पिक्सल, उसका एक छोटा वर्जन काइंड ऑफ इन्होंने बनाया जो है ये आपके स्क्रीन के ऊपर। तो अगर आपको ज़्यादा रेजोल्यूशन के बारे में जानना है तो जीएस आप नॉर्मल लोग ही इग्नोर कर सकते हैं, पर उनके डेगा Telescope के ऊपर वो 16-17 मीटर एक्सपेक्ट कर रहे हैं जीएसडी, और ये जो है आरसीटी Telescope जो अभी दिखाया मैंने आपको उस पर four four to five metre depend. तो अभी हम आरसीटी Telescope की बात ही कर रहे हैं, तो आज आते हैं हमारे अगले टॉपिक के ऊपर जो है Chandrayaan 2 की अपोलो मस्ती। तो जैसे मैंने प्रीवियस ईयर मतलब बहुत पहले एक वीडियो बनाया था Chandrayaan 2 के कैमरा के ऊपर, OHRC के ऊपर, यानी ऑर्बिटर हाई रेजोल्यूशन कैमरा। ये दुनिया का बेस्ट Moon Telescope है। इन्होंने अपोलो साइट के images खींचे। अब आप ये देख सकते हो, ये जो भी images दिखाऊंगा ये मेरे नहीं है क्योंकि मेरे कंप्यूटर पे स्ट्रगल कर रहा था images ओपन करने के लिए, पर आपको बॉटम राइट में नंबर दिख रहा होगा ब्रैकेट में, वो सोर्स है इस इमेज का। और ये जनरली मेरे पूरे वीडियोस का थीम है, अगर आपको कोई भी सोर्सेज जानने हैं मेरे इंफॉर्मेशन के या मेरे क्लेम्स के, बॉटम लेफ्ट में आपको एक नंबर आते दिखेगा, वो आप डिस्क्रिप्शन में फॉलो कर सकते हो। आई मीन एजुकेशन चैनल बिना सोर्सेज एजुकेशन चैनल नहीं होता, वो एंटरटेनमेंट चैनल होता। तो ये आप देख सकते हो, ये गजब शार्प images है, telescope अपने Chandrayaan 2 से। इतने इतने हाई रेजोल्यूशन में हमने ऑर्बिट से किसी भी चीज़ को अब तक नहीं देखा है। तो ये ऑफकोर्स कंफर्म करते हैं अपोलो वगैरह। इससे पहले भी नासा की इमेजेस मिल चुके हैं हमें। और आप देख सकते हो शेडो वगैरह डेप्थ वगैरह दिख रहा है। ये Apollo 11 का इमेज है। ये Apollo 12 का इमेज जो है, वो और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। क्यों? क्योंकि आप देख सकते हो Apollo 12 जो था, वो सर्वेयर जो उनका लैंडर प्रोब था, उसके साइड में जाके लैंड किया। आपने वो फ़ेमस इमेज देखा होगा जहाँ पे एस्ट्रोनॉट सेल्फी ले रहा है पीछे सर्वर के साथ सर्वेयर के साथ। इस सैटेलाइट इमेज से, यानी Chandrayaan 2 की इमेज से आप देख सकते हो, सर्वेयर एक कोने में है, दूसरे साइड में Apollo 12 का लैंडर और आपको फुटप्रिंट्स वगैरह तक दिख रहा है। और अगर आप ज़्यादा जूम इन करो तो मे बी आपको फ्लैग पोल भी दिखे Apollo 12 का। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग और मतलब सेट करता है कितने वर्ल्ड क्लास इंस्ट्रूमेंट्स है Chandrayaan 2 के ऊपर। या अगर आप मेरे चैनल को बहुत टाइम से फॉलो करते हो तो हमने science अचीवमेंट्स में मेंशन किया था, पर तभी ऑफिशियली रिलीज़ नहीं हुआ था इमेज अभी ISRO ने ऑफिशियली रिलीज़ किया है। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा आपको उस पोर्टल का, या बॉटम लेफ़्ट में जो आपको नंबर मिल रहा है अभी स्क्रीन के ऊपर, वो फॉलो करो डिस्क्रिप्शन में। और एक और लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वो है मेंबरशिप ज्वाइन करने का। अगर आपको चैनल को फाइनेंशियली सपोर्ट करना है, छोटे अमाउंट से भी ट्वेंटी नाइन रुपीज़ इतने छोटे से भी तो आप सपोर्ट कर सकते हो। आपको मेरे प्राइवेट डिस्कॉर्ड का एक्सेस मिलेगा, हम वहाँ बातें करते हैं, गाने थे रिसर्च करते सब कुछ करते हैं। तो आ जाओ, हो सके तो। ज्ञान की गरीबी सबसे बड़ी, जय हिंद, जय भारत। इस वीडियो के प्रोड्यूसर्स थे कार्तिका देवाल, वुटला चैतन्य, जयम शर्मा, रोहित सुवर्णा, नारायण प्रसाद, हिमांशु शंकर, सचिन यादव, खुशी मेहता, आकाश पाटिल, विक्रम वर्मा, एक एनोनिमस, अभिषेक श्रीवास्तव, तन्मय देशपांडे, निशंत कुमार, प्रिंस बंसल, विशाल बारोत और हाइड्रेटिंग। Thank you.